विद्यार्थियों, कैसे हो? अच्छे होगे आशा करती हूँ सब। हमने पिछली बार यक्ष प्रश्न आधा पाठ किया था ना? चलो आज हम वो कहानी पूरी देखेंगे। हमने उस कहानी में क्या देखा था कि महाभारत के बारह वर्ष के वनवास के बाद तेरह वर्ष प्रारंभ होने वाले थे और इन्हीं दिनों पाँच पांडवों कुमार पांचालित सहित वन में गए थे और वहाँ पे एक ब्राह्मण उनसे मदद मांगने आता है और वे वन में उसकी मदद करने के लिए भटकते हैं। तब भटकते भटकते उन्हें प्यास लगती है और युधिष्ठिर जो है पांडुपुत्र, वह क्या करते हैं, माद्री नंदन के कहते हैं नकुल को कि जाओ आप पानी भर आओ। चलो अब इसके हम आगे का पाठ देखते हैं। वन में चलते हुए शीघ्र ही एक सरोवर के पास पहुँच गया और वहाँ निर्मल जल देखकर उसे पीने को तत्पर हुआ। इतने में ही आकाशवाणी हुई, यक्ष की आवाज़, तुम इस सरोवर का पानी पीने का साहस ना करो, इस पर पहले ही मेरा अधिकार है। मेरे प्रश्नों का उत्तर देने के पश्चात ही तुम पानी पी सकते हो। आवाज़ आई वन में, वो चल रहे थे शीघ्र शीघ्र और सरोवर मिल गया। वहाँ उन्हें एकदम स्वच्छ जल, निर्मल जल मिल गया सरोवर के अंदर और उसे वो पीने के लिए बिल्कुल तत्पर हो गए कि जल्दी से पी लूँ, बहुत प्यासा हूँ। पर इतने में ही एक आकाशवाणी हुई, यक्ष की आवाज़ आई। यक्ष की आवाज़, यक्ष पता है एक राक्षस होते हैं जो तंग करते हैं। उसने क्या आवाज़ कही, देखो क्या बोला उसने कि तुम इस सरोवर का पानी प्लीज़ मत पीना, बिल्कुल मत पीना, साहस भी मत करना। क्यों? क्योंकि इस पे तो मेरा अधिकार है और अगर मेरे प्रश्नों के उत्तर दिए उसके बाद ही तुम उसे पानी पीना। नकुल प्यास के कारण बहुत विकल था, इसीलिए उसने आवाज़ की अवहेलना करते हुए शीतल जल पीने का प्रयास किया। परंतु यह क्या, पानी का प्रथम घूंट पीते ही वह अचेतन होकर पृथ्वी पर गिर पड़ा। नकुल प्यास के कारण बहुत विकल था, व्याकुल हो रहा था, प्यासा था, इसीलिए उसने यक्ष की आवाज़ की अवहेलना की, उस पर ध्यान नहीं दिया और शीतल जल पीने का प्रयास कर दिया। परंतु यह क्या, पानी का प्रथम घूंट पीते ही वह अचेत होकर, यानी कि बेहोश होकर, जैसे ही उसने पानी पिया वह बेहोश हो गया और पृथ्वी पर गिर पड़ा। नकुल के लौटने में विलंब हो गया था तो धर्मराज युधिष्ठिर ने सहदेव को अपने भाई को बुलाने और पानी लाने को कहा। अब नकुल के लौटने में देर हो गई क्योंकि वह वहाँ बेहोश पड़ा था तो वो तो आया नहीं जल्दी। तो युधिष्ठिर ने क्या किया, सहदेव को जो अपना भाई है उसको बुलाने के लिए कहा और पानी लाने के लिए कहा कि जाओ देखो नकुल क्या कर रहा है और तुम पानी ले आओ। सहदेव ने कहा जी।
बहुत अच्छा। सहदेव भी बहुत अच्छा कहकर नकुल को ढूंढता हुआ सरोवर के पास पहुँचा। वहाँ उसने नकुल को मूर्छित पड़ा देखकर बड़ा आघात लगा। वहाँ जैसे ही वह गया सरोवर के पास तो एकदम चौंक गया। क्यों चौंक गया? एकदम उसको धक्का लगा, आघात लगा, दुख लगा। किस चीज़ है, क्या देखकर आघात लगा कि नकुल वहाँ बेहोश पड़ा है, मूर्छित पड़ा है। प्यास की तड़प के कारण उसने भी पानी पीने का प्रयत्न किया, परंतु यक्ष की आवाज़ का उल्लंघन करता हुआ वह भी अचेत होकर सरोवर के किनारे गिर पड़ा। अब युधिष्ठिर को भी बहुत प्यास तो लगी थी। एक तो उसने उसे देखा गिरते हुए तो उसने सोचा चलो जल्दी पानी पी लूँ। फिर से तुरंत यक्ष की आवाज़ आई, आकाशवाणी में फिर से उसे भी यही बात कही गई, लेकिन उसने भी उसकी यह बात मानी नहीं, उसका उल्लंघन किया और वहाँ बेहोश पड़ा जो था सरोवर के किनारे वह भी गिर पड़ा। युधिष्ठिर ने दोनों माद्री कुमारों के न लौटने से चिंतित होकर पहले महान धनुर्धरी अर्जुन और फिर गदाधारी भीम को पानी लाने और अपने भाइयों का पता लगाने के लिए भेजा, परंतु यक्ष के प्रश्नों का उत्तर दिए बिना पानी पीने की चाह में वे भी जलाशय के किनारे अचेत होकर गिर पड़े। पाँच भाई थे, उसमें से दो तो पहले ही युधिष्ठिर दो तो पहले ही बेहोश हो गए थे। कौन कौन थे पहले वाले दो? एक था नकुल और दूसरा सहदेव। ये दोनों तो बेहोश हो गए। अब युधिष्ठिर ने दोनों माद्री कुमारों के लौटने पे उसे चिंता हो गई कि भाई क्यों यह दोनों अभी तक आए नहीं है, नकुल भी नहीं लौटा और साथ साथ सहदेव भी नहीं लौटा, तो ज़रूर कोई बात है। तो उसने क्या किया, अर्जुन धनुर्धारी और साथ में भीम को भेज दिया कि जाओ तुम दोनों देख के कि दोनों क्यों नहीं आए हैं, और दोनों को एक साथ भेजा ताकि कुछ हो तो देखे। मगर ये दोनों भाइयों को जो पता लगाने गए थे वे भी, उन्होंने भी यक्ष के प्रश्न के उत्तर दिए बिना ही पानी पी लिया। और जैसे ही पानी पिया, जैसे ही जलाशय के पानी के अंदर घूंट भरे और वह भी किनारे पे अचेत होकर गिर पड़े। अंत में अपने भाइयों को न लौटते देखकर अत्यंत चिंतित हो महाराज युधिष्ठिर भी चारों ओर घने वृक्षों से घिरे उस मनोहरी सरोवर के पास पहुँचे, जहाँ वह उनके चारों भाई प्राण रहित होकर निश्चेष्ट पड़े थे। उनके अस्त्र शस्त्र इधर उधर बिखरे पड़े थे। अपने समस्त भाइयों की यह करुण अवस्था देखकर वे गहन चिंता में डूब गए और अपने भाइयों का नाम लेकर वह बहुत देर तक विलाप करते रहे। तत्पश्चात अपने मन को स्थिर कर उन्होंने अपने भ्राताओं के शरीरों को बड़े ध्यान से देखा। अंत में अपने भाइयों के जब देखा कि चारों के चार भाई नकुल, सहदेव, अर्जुन और गदाधारी भीम, ये चारों के चारों भाई न लौटे तो वो बहुत ज़्यादा चिंतित हो गए। युधिष्ठिर भी चारों और घने वृक्ष से और महाराज युधिष्ठिर ने सोचा, चलो मैं खुद ही देख के आता हूँ। और तुरंत वहाँ पहुँचे। उन्होंने भी उस सरोवर को देखा, वहाँ का मनोहर वातावरण, मनोहर यानी मन को हरने वाला ऐसा वातावरण देखा। वहाँ पहुँचे, उनके चारों भाई जो थे उन्होंने देखा प्राण रहित होकर बिल्कुल अचेत पड़े हैं, बिल्कुल भी चेतना न होना, निश्चेष्ट होना यानी बिना चेतना के जीवित न होना, या हम कह सकते हैं कि बेहोश होना। उन्हें देखा इतने अस्त्र शस्त्र जो थे उनके सब बिखरे पड़े थे और सारे के सारे भाई जो थे इसी करुण अवस्था में देख के वो बहुत चिंता में डूब गए और अपने भाइयों का नाम लेकर बहुत देर तक वह विलाप करने लगे। चारों का नाम पुकार पुकार कर वह अपना दुख प्रकट करते रहे, विलाप करते रहे और उसके बाद एकदम उन्होंने अपने मन को स्थिर कर लिया। ठीक है, अब यहाँ तक बच्चों हमने पाठ को समझ लिया है। अब आज तुम्हारा काम क्या है कि तुम हमने जितनी भी कहानी अभी तक पढ़ी है वह तुम्हें अपने पाठ्य पुस्तक में पढ़नी है। ठीक है, इसके आगे का भाग होगा जो कि लास्ट भाग होगा, उसमें हम पूरी कहानी समाप्त कर देंगे। ठीक है बच्चों, तब तक के लिए बाय बेटा।